घर में फिटकरी रखने से होते हैं ये चमत्कार, आप भी जानें। हिंदू धर्म में वास्तुशास्त्र का विशेष महत्व माना जाता है। वास्तुशास्त्र सकारात्मक और नकारात्मक ऊर्जा पर आधारित है। सकारात्मक ऊर्जा घर में सुख समृद्धि लाती है, जबकि नकारात्मक ऊर्जा जीवन में कई तरह की परेशानियां लेकर आती है। घर का वास्तु खराब हो तो व्यक्ति मानसिक रूप से हमेशा परेशान रहता है। घर पर मौजूद छोटी-छोटी वस्तुओं से आप वास्तु दोष को दूर कर सकते हैं। इनमें से एक है फिटकरी। वास्तु दोष दूर करने के लिए फिटकरी काफ़ी प्रभावी मानी जाती है। आइए जानते हैं फिटकरी से जुड़े इन वास्तु उपायों के बारे में। नंबर एक, घर से नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने के लिए आप काले कपड़े में फिटकरी का टुकड़ा बांधकर मुख्य द्वार पर लटका दीजिए। नंबर दो, अगर आपके पति पर कर्ज चढ़ा हुआ है और बहुत कोशिशों के बाद भी नहीं उतर रहा है तो आप फिटकरी के एक टुकड़े पर सात बार लाल सिंदूर छिड़कें। ऐसा करने से जल्दी ही आपके पति से सारा कर्ज उतरना शुरू हो जाएगा। नंबर तीन, अगर परिवार में कलह का माहौल रहता है तो आपको रात में सोने से पहले एक गिलास पानी में फिटकरी का टुकड़ा डालकर उसे ढककर रख देना चाहिए। सुबह उठकर उस पानी को बहते जल में बहा देना चाहिए। ऐसा करने से परिवार के सदस्यों के बीच प्रेम बढ़ता है। नंबर चार, ज्योतिष अनुसार फिटकरी का इस्तेमाल बुरी नज़र उतारने के लिए भी किया जाता है। इसके लिए जिसकी नज़र उतारनी है उसके ऊपर से फिटकरी के टुकड़े को सात बार घुमाएं और फिर उसे जला दें। फिटकरी जलाने से बुरी नज़र का प्रभाव पूरी तरह से नष्ट हो जाता है। नंबर पाँच, घर के वास्तु दोष को दूर करने के लिए आपको अपने घर के हर कमरे में किसी कोने में कटोरी में नमक के साथ फिटकरी को मिलाकर रख देना चाहिए और हर पंद्रह दिन में इसे बदल देना चाहिए। नंबर छः, रात में डरावने सपनों से बचने के लिए फिटकरी को काले रंग के कपड़े में बांधकर बिस्तर के नीचे रख दें। ऐसा करने से डरावने सपने नहीं आएंगे। ऐसा सिर्फ मंगलवार या फिर रविवार के दिन ही सिर के नीचे रखना है। नंबर सात, अगर पति पत्नी के बीच हमेशा ही अनबन रहती है तो बेडरूम में खिड़की के पास एक कटोरी में फिटकरी रख लें। नंबर आठ, यदि आपके साथ कुछ समय से कुछ अच्छा घटित नहीं हो रहा है तो आपको रोज़ सुबह फिटकरी के पानी से स्नान करना चाहिए। इससे आपके आसपास सकारात्मक ऊर्जा बनी रहती है।
नंबर नौ, यदि पर्स में पैसे नहीं टिकते हैं तो आपको अपने पर्स में फिटकरी के कुछ टुकड़े डालकर रखने चाहिए। ऐसा करने से आपका धन कम खर्च होगा। नंबर दस, अगर आपके पास धन नहीं रुकता है तो आप तिजोरी में एक फिटकरी का टुकड़ा लाल कपड़े में लपेटकर रखना चाहिए, इससे आपके खर्चे कम होंगे। नंबर ग्यारह, अगर आपके घर में लगातार कुछ बुरा घटित होता जा रहा है तो आपको फिटकरी के पानी से पोछा जरूर लगाना चाहिए। ऐसा करने से घर में मौजूद नकारात्मक ऊर्जा दूर हो जाती है। नंबर बारह, फिटकरी का टुकड़ा एक कटोरी में रखकर बाथरूम में रख दें और उसको हर महीने ध्यान से बदलते रहें। ऐसा करने से पारिवारिक सदस्यों की उन्नति होगी और आरोग्य की प्राप्ति होगी। साथ ही फिटकरी नकारात्मक ऊर्जा को अपने अंदर समाहित कर लेती है। ऐसा करने से धन वृद्धि के योग बनते हैं और अटके हुए धन की प्राप्ति होती है। नंबर तेरह, वास्तु दोष दूर करने के लिए किचन में गैस चूल्हा सही दिशा में लगाना चाहिए। अगर ये सही दिशा में नहीं है तो एक फिटकरी को लाल कपड़े में बांधकर किचन में रख दें। ऐसा करने से घर का वास्तु दोष दूर होगा और आपके जीवन की कई समस्या भी खत्म होंगी। नंबर चौदह, एक पान के पत्ते पर थोड़ी सी फिटकरी और सिंदूर बांधकर बुधवार की सुबह या शाम को पीपल के पेड़ के नीचे किसी बड़े पत्थर से दबा दें। यह कार्य तीन बुधवार करेंगे तो कर्ज मुक्ति में लाभ मिलेगा। दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो और उपयोगी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें और आगे भी ऐसे ही बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। स्वस्थ रहो और मस्त रहो।